लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।
साधना से सिद्धि के सिद्धांत सभे जाने ले। यदि संसार में केहू के कुछ मिलल ह तो कठोर परिश्रम और मनोयोग से ही मिलल हुए। एक हम तप और योग कह सकीले। साधना यदि सच्चे मन से करल जाए तो मनुष्य के उ सब कुछ मिलेला जेकरे बदे मनुष्य के तन मिलल है। भौतिक साधन होखे, धन संपदा होखे या आध्यात्मिक विभूतियन होखे, विशेष उपलब्धि आसमान से नहीं टपकेले। इ तो गायत्री महाशक्ति के साधना के चमत्कार है जौन व्यक्ति के अर्धचेतना में ज्ञान के बीज पल्लवित कर एगो पौध ओकरा अंदर लगा देवेला। आत्मज्ञान से बढ़ के कौनो सिद्धि नहीं है। गायत्री महाशक्ति के साधना मनुष्य के अपना ऊपर अंकुश लगावल सिखावेला, अपने मन में प्रसुप्त पड़ल असीम क्षमता के जगावल सिखावेला। इतना हो गयल तो माने के चाही कि जीवन सफल हो गईल।
वेद माता कहल गईल ह। चारों वेद गायत्री के पुत्र हवें। brahma जी आपन एक एक मुख से गायत्री के एक एक चरण के व्याख्या कई के चारों वेद के प्रकट कैले। ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद के रचना भइल। ई सब वेद से शास्त्र, दर्शन, ब्राह्मण ग्रंथ, आरण्यक, सूत्र, उपनिषद, पुराण, स्मृति आदि के निर्माण भइल। इन्हीं ग्रंथन से शिल्प, वाणिज्य, शिक्षा, रसायन, वास्तु, संगीत आदि 84 कला के आविष्कार भइल। ई प्रकार से गायत्री संसार के समस्त ज्ञान विज्ञान के जननी भैली। गायत्री भारतीय धर्म दर्शन के आत्मा हैं। उनके परम प्रेरक गुरु मंत्र कहल गईल ह। गुरु शिक्षा भी देवेलें और सामर्थ्य। आद्य शक्ति, ब्राह्मी, वैष्णवी, शांभवी, वेद माता, देवमाता, विश्वमाता, ऋतंभरा, मंदाकिनी, अजपा, रिद्धि, सिद्धि। ई 12 के वैदिकी कहल गईल ह। सावित्री, सरस्वती, लक्ष्मी, दुर्गा, कुंडलिनी, प्राणाग्नि, भवानी, भुवनेश्वरी, अन्नपूर्णा, महामाया, पयस्वनी और त्रिपुरा ई 12 के तांत्रिकी कहल गईल है। 12 ज्ञान पक्ष के 12 विज्ञान पक्ष के शक्तियन के मिलन से 24 अक्षर वाला गायत्री मंत्र विनिर्मित भइल। गायत्री शक्तिपीठ में 9 देवियन के स्थापना है। इनके क्रमशः आदि शक्ति के साथ संबंध बनाई के साधक सृष्टि के समीपता तक जा पहुंचेला और उन विशेषता से संपन्न बनेला जौन परम ब्रह्म में सन्निहित हवे। परम ब्रह्म के दर्शन और विलय ही जीवन लक्ष्य है। ई प्रयोजन आदि शक्ति के सहायता से ही संभव होला। सावित्री आदि शक्ति के दो धारा हैं, आत्मिकी, भौतिकी। आत्मिकी के गायत्री और भौतिकी के सावित्री कहल जाला। सावित्री पंचमुखी हैं। कुंडलिनी गायत्री के एक शक्ति कुंडलिनी हैं। ब्रह्मरंध्र मां कुंडलिनी के एक सिरा हवे जे के महासर्प कहल जाला। एकर आकृति कुंडलाकार हवे। शेषनाग, शिव सर्प आदि यही के नाम हवन। वेद माता गायत्री के वेद माता यही नाते कहल गईल है कि 24 अक्षर के व्याख्या के खातिर चारों वेद बनल। देव माता गायत्री के नाव देव माता भी हवे। देव माता ए नाते कि उनकर गोद में बैठे वाला, पैपान करे वाला, आंचल पकड़े वाला अपने देवत्व के बढ़ावेला और आत्मोत्सर्ग के क्षेत्र में क्रमिक विकास करत एही धरती पे विचरण करे वाले देव मानव के पंक्ति में जा खड़ा होला। विश्वमाता गायत्री के एक नाव विश्वमाता है। माता के आपन संतान प्राण प्रिय होला। सबके एकता के सूत्र में बंधल और समग्र रूप से सुखी समुन्नत देखल चाहेली। विश्वमाता गायत्री के प्रसन्नता भी यही में है कि सब मनुष्य मिलजुल के रही, क्षमता बरती और आत्मीयता भरल व्यवहार अपनाई के समग्र सुख शांति के वातावरण बनाई। मनुष्य और अन्य प्राणी के बीच भी सहृदयता भरल व्यवहार रही। सरस्वती ज्ञान चेतना के दू पक्ष हवे, एक प्रज्ञा, दूसर बुद्धि। प्रज्ञा के अधिष्ठात्री गायत्री हैं और बुद्धि के संचारणी सरस्वती हैं। आवश्यकता के अनुसार दोनों में से जिनकर आश्रय लिहल जाला उन्हीं के प्रतिफल प्राप्त होला। सरस्वती के साहित्य, संगीत, कला के देवी मानल जाला। ओहमे विचारणा, भावना और संवेदना के त्रिविध समन्वय है। वीणा संगीत के, पुस्तक विचारणा के और मयूर वाहन कला के अभिव्यक्ति है। लोकचर्या मां सरस्वती के शिक्षा के देवी मानल गईल है। लक्ष्मी गायत्री के एक धारा श्री है। श्री अर्थात लक्ष्मी, लक्ष्मी अर्थात समृद्धि। गायत्री के कृपा से मिले वाला वरदान मां एक लक्ष्मी भी है। जकरा ऊपर ई अनुग्रह उतरेला ऊ दरिद्र, दुर्बल, कृपण, असंतुष्ट और पिछड़ापन से ग्रसित नाही रहेला। गायत्री के लक्ष्मी धारा के आह्वान करे वाला श्रीवान बनेलन और ओकर आनंद अकेला ना लेके असंख्य लोगन के लाभान्वित करेलन। गायत्री के एक धारा दुर्गा हैं। दुर्गा के ही काली कहल जाला। काल के महत्ता स्वीकार करे वाला, ओकर उपयोगिता समझे वाला, ओकर सदुपयोग करे वाला के काली के उपासक लोग कहल जाला। गायत्री परिकर के ई नवरत्न परिवार में ऊ सब कुछ आ जाला जौन व्यक्ति और समाज के खातिर सुखद और श्रेयस्कर है।
गायत्री के महामन सुंदर सुखी बनेगा जीवन, गायत्री का जाप करो। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्।
जे मंद देश के राजा अश्वपति और मालवी के पुत्री रहली, ऊ सावित्री जे पतिव्रत, त्याग, अनुराग और आत्मविश्वास के जियत जागत मूर्ति रहली, जेह के गायत्री सावित्री दोनों के आशीर्वाद प्राप्त रहल। उनकर नाव सावित्री कैसे पड़ल? काल चक्र से जब हम पीछे की ओर झांकीला तब हमार ध्यान महाराज अश्वपति द्वारा कैल गईल ऊ कठोर तपस्या पे जाला जे ऊ निसंतान होला पर संतान प्राप्ति खातिर कैले रहलन।
ॐ भूर्भुवः
ओम।
भयभीत नाही होखा वत्स, हम तोहार तपस्या से प्रसन्न हई। तू गायत्री मंत्र के जाप करा, तोहार मनोकामना अवश्य पूरा होई।
गायत्री मंत्र के जाप?
का हमने की मनोकामना अवश्य पूरा होई महाराज।
हाँ
महाराज, का ऐसन भविष्यवाणी भइल रहे? बताई ना महाराज।
महारानी, इस सत्य है कि ऐसा भविष्यवाणी भइल रहे।
परंतु महाराज, ई जौन हम देखत हई, का इहो सत्य है?
हमरे समझ में नहीं आवता कि आप का कहत हई महारानी।
इहे के ई मंगलमय शुभ समाचार सुन के आपके आनंदित होखे के चाहत रहे, परंतु आपके मुखमंडल पर चिंता के रेखा काहे? ई विरोधाभास हमरे समझ में ना ही आ रहल है महाराज।
महारानी, हमके भी आनंद हो रहा, बाकी एक समस्या है।
ऐसन कौन समस्या है महाराज जौन आपके विचलित कर देलस?
वो समस्या है गायत्री मंत्र के अनुष्ठान। गायत्री मंत्र का है, एकर अनुष्ठान के विधान का है, एकर हमके ज्ञान नहीं है। ये हमार समस्या है।
बाकी महाराज, एकर विधान जाने वाला केहू तो होई। हम एक नारी हैं, पति के बिना नारी के हृदय शून्य होला, ओकर घर रिक्त होला। बाकी महाराज, संतान के बिना संतान के बिना ओकर आंचल सूना रहेला, ओकर आंगन सूना रहेला।
हम समझत हई महारानी, सब समझत हई। का हमके संतान के चाह नहीं है? संतान प्राप्त करे खातिर कई बरस तक प्रतीक्षा कैनी, परंतु हम विवश हैं। हमके गायत्री मंत्र के ज्ञान नहीं है।
महाराज के जय हो। प्रणाम महारानी। महाराज, पराशर मुनि राजमहल में पधरले हवें। वो आपसे मिलने की अनुमति चाहत हवें।
पराशर मुनि?
पराशर मुनि? महाराज, महामुनि पराशर संभवतः।
हम ये सोचत हई महारानी, उनके सम्मान पूर्वक अंदर ले आवा।
हाँ
जौन आज्ञा महाराज।
महाराज, लागत है ईश्वर उनके हमने के सहायता खातिर भेजले हैं।
हो सकेला। आवा चली,
आप चली महाराज, हम महामुनि के स्वागत की तैयारी करके आवत हैं।
शीघ्र आइया। अश्वपति के प्रणाम स्वीकार करी महामुनि।
यशस्वी भव राजन।
मुनिवर, संपूर्ण राजमहल आपके सहर्ष स्वागत करत था। आप जैसन सिद्ध तपस्वी के खातिर राजप्रसाद के द्वार सदैव खुलल रहेला। बाकी आप स्वयं महिला के कष्ट काहे कैली?
ये तो आपके उदारता है महाराज अश्वपति। हम तो आपके प्रजा हैं, आप हमनी के रक्षक हैं। शिष्टाचार और मर्यादा पालन के उपदेश हम दूसरन के देवेली। जब अपने शिक्षा के पालन हम स्वयं नहीं करब तो दूसरन के का उपदेश देव? राजन, जैसन आचरण हम करीले ओही के अनुकरण सामान्य प्रजा करेलन। एही से सदाचार के आचरण कैल हमनी खातिर अत्यावश्यक है।
प्रणाम मुनिवर।
सौभाग्यवती भव।
ई तो हमार अहोभाग्य है कि आप हमरे राजमहल पधरली। हम आपके आश्रम में जाए के विचार करत रहली कि आपके अइला के सूचना मिलल।
ये तो बहुत शुभ संकेत हुए राजन। आपके द्वारा अवश्य कौनो मंगलमय और महान कार्य होवे वाला है।
मुनिवर, हम ए समय एक विकट परिस्थिति में फंस गए हैं। ओकर निराकरण खातिर ही हम आपके पास आश्रम आवे वाला रहले।
हमके आपके मार्गदर्शन चाहिए।
एकरा बदे आपके चिंतित भइला के आवश्यकता नहीं है राजन। हम सब कुछ जान लेले हैं। जौन कुछ आकाशवाणी भइल है वो अक्षरशः सत्य है। आपके मनोकामना अवश्य पूर्ण होई।
मुनिवर, ई गायत्री मंत्र का, एकर अनुष्ठान के विधान का?
गायत्री मंत्र एगो परम गूढ़ विद्या है राजन। ई मंत्र के रहस्य जाने बदे आपके दीक्षा लिहल आवश्यक है, तब वे आप एकर अधिकारी बने।
मुनिवर, का रहस्य विद्या जाने खातिर दीक्षा लेवल आवश्यक है?
निस्संदेह राजन।
मुनिवर, ये दीक्षा का शिक्षा और दीक्षा में कोनो अंतर है?
राजन, शिक्षा सांसारिक सुख खातिर है और दीक्षा आध्यात्मिक आनंद के मार्ग प्रशस्त करेला। आचार्य शिक्षा देवेले और गुरु दीक्षा देवेले। दीक्षा के बादे ई वैदिक मंत्र में प्राण आवेला और ई स्वयं एक महामंत्र बन जाला।
गुरुदेव, हमरा खातिर का क्या?
हमरे आश्रम में आपके दीक्षा के संस्कार संपन्न होई महाराज।
जैसन आपकी आज्ञा गुरुदेव।
गायत्री मंत्र के एक नाम तारक मंत्र भी है राजन।
तारक मंत्र अर्थात?
तारक अर्थात तार देवे वाला।
हे देवी, हम ही सारी सिद्धि गायत्री मंत्र द्वारा प्राप्त कैली हैं।
स्वामी, आप तो हमार उत्सुकता और बढ़ा देली। कृपा करके आप हमके गायत्री के विषय में विस्तार से बताई ना।
आपन कठोर साधना से तो भारतवर्ष के राजा लोग माँ सबसे ऊंचा स्थान प्राप्त कैलेला।